हेलो गार्डनर्स, ये मेरे एडेनियम के प्लांट है जो मेरे ही गार्डन के सीड से मैंने ग्रो किए हैं और आप देख सकते हैं कि ये प्लांट कितने ज़्यादा हेल्दी ग्रो हो रहे हैं। इनका caudex कितना मोटा और हेल्दी है और ये प्लांट लगभग वन ईयर के हो गए हैं। मैंने लास्ट समर में इन प्लांट को ग्रो किया था और देखिए ये प्लांट जो है ये एक सैलो पॉट में लगा है। ये पॉट नहीं है, ये जो हमारे घरों पे मीटर होते हैं ना, तो हमारे यहाँ का मीटर ख़राब हो गया था तो उसमें से ये ऊपर वाला पार्ट निकला था। तो एडेनियम को लगाने के लिए सेलो पॉट की ज़रूरत होती है। ये सेलो भी था और इसमें देखिए ये ड्रेनेज के लिए होल भी बने हुए थे, तो इस पर पहले से ही होल बने हुए थे। तो मेरे पास पॉट भी खाली नहीं था, तो मुझे लगा एडेनियम को लगाने के लिए बिल्कुल सही है, तो मैंने इसी में ये प्लांट लगा दिए थे। तो ये तीन प्लांट जो हैं वो वन ईयर के हैं और ये लास्ट वाला प्लांट ये लगभग फोर फाइव मंथ का होगा। तो मैंने चारों प्लांट इसी में लगा दिए। तो ये प्लांट चल तो बहुत अच्छे से रहे हैं, लेकिन देखिए इसमें अभी ये फ्लावर बर्ड्स भी आने लगी है। तो इतने छोटे से पॉट में तीन प्लांट लगे हैं तो इन्हें न्यूट्रिशन भी अच्छे से नहीं मिल रहा होगा। और मैंने जब इसे लगाया था तो इतनी जल्दबाजी में लगाई थी कि इसमें मैंने ना तो कोई कंपोस्ट ऐड किया था ना कुछ, बस 50 परसेंट सैंड और 50 परसेंट सॉइल के मिक्सचर में इन्हें लगा दिया था। तो आज मैं इनकी रिपोर्टिंग करूँगी, तो आज मैं आपसे एडेनियम की रिपोर्टिंग शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए ये मेरे प्लांट कितने ज़्यादा अच्छे से ग्रो हो रहे हैं, कितनी ज़्यादा इनमें ब्रांचेस हैं, क्योंकि मैंने इनकी पिंचिंग कर दी थी। जब ये छोटे थे ना तब मैंने इनकी पिंचिंग कर दी थी, तो अब ये बूशी हो गए हैं। जैसे इस प्लांट की मैंने पिंचिंग की थी तो इस पे ये कितना ज़्यादा बूशी हो गया है। ऐसे ही इस प्लांट को मैंने पहले पिंच किया तो तीन न्यू ब्रांचेस आई थी और फिर इन्हें यहाँ से और देखिए एक यहाँ से और यहाँ से ये तीनों ब्रांच को मैंने पिंच कर दिया तो ये प्लांट कितना ज़्यादा बूशी हो गया है। तो जब ये बूशी होता है तो दिखने में भी ज़्यादा सुंदर लगता है और इनमें फ्लावर भी ज़्यादा आते हैं। तो अब मेरे सारे प्लांट तो इस पर बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं, लेकिन इनका शेप एक ही पॉट में रहने के कारण गड़बड़ ना हो जाए, इसलिए मैं इन्हें रिपोर्ट करने वाली हूँ। तो इन्हें रिपोर्ट करने के लिए मैंने ये नर्सरी पॉट ले लिए हैं। ये वही पॉट हैं जिनमें हमें नर्सरी से प्लांट लग के मिलते हैं। तो मेरे पास अभी सेलो पॉट नहीं है तो मैं इन्हीं में लगाने वाली हूँ, क्योंकि इनकी डेप्थ भर ज़्यादा है तो इसमें भी ये अच्छे से ग्रो हो जाएंगे और इस पर ड्रेनेज के लिए होल भी काफ़ी ज़्यादा बने हुए हैं। तो देखिए इनमें कितने ज़्यादा ड्रेनेज होल बने हुए हैं। तो इन्हीं पॉट में मैं इन प्लांट को शिफ्ट करने वाली हूँ और एक प्लांट छोटा है तो उसे मैं इस छोटे से पॉट में शिफ्ट करूँगी।
कवर करने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए होगी ये ये जो रेत हम छानते हैं तो उसमें ये जो मोटे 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 पीसेस निकलते हैं ना ये तो ये इसको हम सबसे नीचे डालेंगे। जितने भी ये मोटे मोटे पीसेस है इसकी ज़रूरत पड़ेगी। और फिर मैंने ले लिया है ये सैंड। ये सैंड को मैंने धुल लिया है। अभी चूँकि बारिश है तो मुझे इसे ड्राई नहीं कर पाई हूँ तो ये मैंने रिवर सैंड ले लिया है, इसे भी मैंने धुल लिया है। इसमें देखिए कुछ ये मोटे पीसेस हैं ये और कुछ ये बारीक है, तो हमें ऐसी ही सैंड चाहिए, हमें बिल्कुल बारीक सैंड नहीं चाहिए, हमें ऐसी ही सैंड चाहिए जिसमें कुछ मोटे पार्ट हो और कुछ बारीक पार्ट्स हो। तो मैंने ये ले लिया है। अब इसे कवर करने के लिए सबसे पहले मैं ये बजरी इस पे डालूँगी। बजरी की जगह हम ये ब्रिक्स यानी ईंट के छोटे-छोटे पीस करके इन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। तो इससे ड्रेनेज होल भी अच्छे से कवर हो जाएगा और जैसे ही हम इसमें पानी डालेंगे तो पानी तुरंत बाहर निकल जाएगा। तो मैं बजरी की लगभग एक से डेढ़ इंच मोटी लेयर इसमें नीचे डाल दे रही हूँ और इसके बाद हम इस पे डालेंगे रिवर सैंड। तो रिवर सैंड भी हमें एक से दो इंच मोटी लेयर बिछानी है। अब ये दूसरे पॉट में मैं बजरी की जगह ले रही हूँ ये ब्रिक्स, तो ब्रिक्स को भी मैं बिल्कुल बजरी की तरह ही यूज़ करूँगी। तो इससे ड्रेनेज होल भी कवर हो जाएगा और इससे पानी भी तुरंत बाहर निकल जाएगा। अब सॉइल मिक्सचर की बात करें तो इसके लिए मैंने ये गार्डन सॉइल ली है, एक भाग गार्डन सॉइल और ये है रिवर सैंड और ये वर्मी कंपोस्ट। तो मैंने एक भाग लिया है गार्डन सॉइल, ये न्यू सॉइल ली है मैंने, और एक भाग रिवर सैंड और एक भाग है वर्मी कंपोस्ट। तीनों को मैंने इक्वल क्वांटिटी में ले लिया है और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी। आप वर्मी कंपोस्ट की जगह गोबर खाद ले सकते हैं, पर मैं गोबर खाद का एडेनियम में यूज़ नहीं करती हूँ। मैंने एक ही बार इसका यूज़ करके देखा और मेरे एडेनियम के caudex ख़राब हो गए थे। और अब मैं ये थोड़ी सी ले रही हूँ नीम की खली। तो नीम की खली मिलाने से इसमें फंगस लगने के चांस कम हो जाते हैं। तो मैं थोड़ी सी इसमें नीम की खली मिला दे रही हूँ। और आप इसकी जगह कोई भी फंगिसाइड पाउडर का यूज़ कर सकते हैं, पर मैं अपने प्लांट में फंगिसाइड पाउडर का यूज़ नहीं करती हूँ। मैं बहुत ही रेयर कंडीशन में फंगिसाइड पाउडर का यूज़ करती हूँ। और अब मैं इनको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच ना हल्दी पाउडर भी मिला सकते हैं। तो अब ये हमारी जो सॉइल है वो बिल्कुल पोरस तैयार हो गई है, एकदम पोरस सॉइल। अभी आप इन्हें बांधेंगे ना तो ये बिल्कुल नहीं बंधेगी। तो ऐसी ही पोरस सॉइल एडेनियम को चाहिए होती है कि हम इनमें पानी डालें और पानी तुरंत ही ड्रेनेज होल से बाहर हो जाए। यानी प्लांट को जितना वाटर चाहिए होता है सिर्फ उतना ही सॉइल में रहे।
इस प्लांट को अब मैं बिना रूट डैमेज किए पॉट में से बाहर निकाल लेती हूँ और आप देखिए कितने ज़्यादा इजीली बाहर आ गया है। तो पोरस सॉइल होने का यही फ़ायदा होता है कि ये बहुत आसानी से सॉइल में से बाहर निकल जाता है। इसकी बिल्कुल भी रूट डैमेज नहीं हुई है। तो ये एक प्लांट निकल गया। ऐसे ही मैं अपने बाकी प्लांट्स को भी निकाल लेती हूँ। और फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये कितने ज़्यादा हेल्दी ग्रो हुए हैं, इनका caudex कितना ज़्यादा अच्छा डेवलप हुआ है। और जब हमें अपने ही गार्डन के सीड से ऐसे फ्री में प्लांट मिल जाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है। यही प्लांट अभी हम मार्केट में लेने जाएँगे तो हमें डेढ़ सौ से दो सौ रुपये में मिलेंगे और हमें फ्री में इतने सारे प्लांट मिल गए हैं। मेरे और भी सारे एडेनियम के बेबी प्लांट्स हैं जो मैंने आप लोग को गार्डन ओवरव्यू में भी दिखाया था। मुझे उन्हें भी अलग ट्रांसप्लांट करना है, पर मैं कुछ दिन बाद करूँगी। अब मैंने इन्हें वॉश कर लिया है। अब आप इनकी रूट को देख सकते हैं कितनी हेल्दी रूट्स हैं, ये कितने अच्छे से रूट्स इनकी डेवलप हुई है। ये भी देखिए, ये तो बिल्कुल आसन लगा के ध्यान लगाने के लिए तैयार हैं। कितने सुंदर शेप में ये तैयार हो रहा है। इसी तरीके से ये देखिए, इसकी भी रूट कितने ज़्यादा अच्छे से बनी है। और एडेनियम को तो उनके caudex के लिए ही पसंद किया जाता है। और ये बेबी प्लांट, ये भी अच्छे से ग्रो हो रहा है। तो अब ये पॉट तो मैंने नीचे से आधा फिल कर लिया था, अब मैं इसे सॉइल मिक्सचर से भर लेती हूँ। इसे मैं हाफ से भी ज़्यादा भर लूँगी क्योंकि एडेनियम की हमें थोड़ी सी ही रूट को नीचे डालना है। तो इसका मैं बस ये जो वाइट वाला पोर्शन नीचे वाला है ना, बस उतने को ही मैं सॉइल में डालूँगी। तो यदि आप एडेनियम का caudex मोटा चाहते हैं तो पहले ये जितना नीचे दबा रहता है ना, उससे आप एक इंच ऊपर उठाकर ही इन्हें लगाइए। हर बार जब भी आप इसकी repoting करें तो पहले से एक से डेढ़ इंच इसे ऊपर रखिए, तो इसका caudex मोटा होते जाता है। तो मैंने केवल नीचे वाली रूट को ही सॉइल में दबाया है और बाकी को मैंने ऊपर रहने दिया है। तो धीरे धीरे ये caudex इसका मोटा होते जाएगा। अब मैंने अच्छे से सॉइल से कवर कर दिया और जो ये रूट है धीरे धीरे ये मोटी होगी, ये अपने शेप में आएगी। ऐसे ये वाली रूट भी मैं इधर साइड कर दूंगी तो ये भी इस तरीके से शेप ले लेगी। ऐसे ही मैं ये दूसरे प्लांट को भी रिपोर्ट कर ले रही हूँ। इसमें भी जितनी रूट वाइट वाली है ना नीचे से, मैं उतने को ही कवर करूँगी।
इस तरीके से मैंने अपने चारों ही प्लांट की रिपोर्टिंग कर ली है और मैं अभी इनमें वाटरिंग नहीं करूँगी क्योंकि सॉइल पहले से ही गीली थी तो इसमें मॉइस्चर है तो मैं वाटरिंग नहीं कर रही हूँ और मैं सारे प्लांट को उठा के फुल सन में रख दूँगी। एडेनियम को जितनी ज़्यादा सनलाइट मिलती है, ये उतने ही ज़्यादा अच्छे से ग्रो होते हैं। अब इसकी वाटरिंग की बात करें तो आप इस पर पानी बिल्कुल चेक करके ही दीजिए। जब तक इसकी सॉइल, टॉप की सॉइल ड्राई ना हो जाए, तब तक आप इस पर वाटरिंग ना करें। आप सॉइल को टच करके चेक कर लीजिए। जब इसकी टॉप की सॉइल दो इंच तक ड्राई हो जाती है, उसके बाद ही आप इसमें वाटरिंग करें तो इस प्लांट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है और ये बहुत अच्छे से ग्रो होते रहता है। ये ना ईजी टू ग्रो प्लांट है। यदि हम इसका अच्छे से सॉइल मिक्सचर बनाते हैं, वाटरिंग का ध्यान रखते हैं तो ये प्लांट बहुत इजीली चलता है और फ्लावरिंग भी करता है। तो फ्रेंड्स, यदि आप भी अपने Adenium plant की रिपोर्टिंग करना चाहते हैं तो अभी कर लीजिए, क्योंकि फिर ठंड स्टार्ट हो जाएगी तो इनका डोरमेंसी पीरियड आ जाता है, तब इनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा स्लो होती है। तो ये सही टाइम है इनकी रिपोर्टिंग करने के लिए। और आपको यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।